महियर में आमादमी पार्टी की जनसभा हुई जिसमें पंजाब के विधाया के दिनेश चड़्डा ने शिवरा सरकार पर निशाना साधा विधायक चड़्डा ने कहा कि परदेश की भाजपा सरकार आम जन्ता को लूट रही है और अपने दोस्तों को फायदा पहुचा रही है आप एक बार आमादमी पार्टी को मौका दीजे हम सभी समस्याओं को दूर कर देंगे मैयर में आमादमी पार्टी के जन्साभा हुई जन्साभा को संब्यूदित करते हुए पंजाब के रूप नकर से विधायक दीपक चड़्डा ने कहा कि दिल्ली और पंजाब में आमादमी पार्टी की सरकार बनते ही सभी लोगों के बिजली के बिल जीरो आने लगे है आज अमीर हो या गरीब सभी के बच्चे एक साथ बैट कर शिक्षा ग्रहन कर रहे हैं दिनेश चड़ा ने कहा कि आम आदमी पार्टी आम जन्साभा को दूर करने की बात करती है जबकि आज तक कॉंग्रेस और भाच्पा ने सक्ता में रहते हुए गरीबों के लिए कोई क आम नहीं किया है वहें इस कारिक्रम में आपने ता बैजनात कुश्वहा सहित आम आदमी पार्टी के समस्ते कारिकरता एवंपदादिकारी मौझूद थे यहां पर लोगों की लूट हो रही है मुलक में सबसे महेंगी बिजली मिल रही है और यह पोशन गटाले के आपने कैक की रिपोर्ट देखी है जमीन के गटाले का आपको पता है तो इन सब इस इस लूट को रोककर आम आदमी को से सुबदाएं देना आम आदमी की बिजली करण के उदिश्य से समवेधन शिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चौहान द्वारा मुख्यमंत्री लारली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपए दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुचाई जाएगी योजना की प्रत्रिया बेहसरल और निशुल को है योजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं भटकने की आवश्यक्ता भी नहीं है 10 जून को पहली किस्त बहनों के खाते में आ जाएगी एक हजार रुपया की पहली किस्त योजना से जुड़ी अधिक जानकारी हेलप लाइन डंबर 0752700800 एवं वेबसाइड cmlaadlibehna.mp.gov.in पर ब्राप्त की जा सकती है वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटी कमिशलेश हम करते हैं सट्य का अनवेशा तखल नीउज आपके हक्त में आप देख रहे हैं तखल नीउज